इंडियन प्रीमियर लीग दो हजार चौबीस में पहली बार रूटुराज गैकवाड की कप्तानी में उतरी चेननई सुपर किंग्स ने लगातार अपना दूसरा मुकाबला जीत लिया CSK ने चेपॉक स्टेडियम में खेले गए मैच में गुजराट टाइटन्स को 63 रनों से करारी शिकस्त दी इस मुकाबले में चेननई टीम ने टॉस हार कर पहले बल्ले बाजी करते हुए 207 रनों का टारगेट सेट किया था इसके जवाब में गुजराट की टीम आठ विकेट गमवा कर 143 रन ही बना सकी और मुकाबला गवा दिया गुजराट के लिए साई सुदर्शन ने सबसे ज्यादा 37 रन बनाए जबकि रिद्धिमान साहा और डेविड मिलर 21-21 रन बना कर आउट हुए गुजराट का कोई भी बल्लेबाज अपनी चाप नहीं छोड़ सका और टीम ने मुकाबला गवा दिया चैननाई टीम के लिए दीपक चाहर, मुस्ताफिजुर रहमान और तुशार देशपांडे ने दो-दो विकेट जटके जबकि मतीशा पतिराना और डेरेल मिचेल ने एक-एक विकेट लिया चैननाई के लिए कप्तान रूतुराज गैकवाड और रचिन रवींद्र ने 46-46 और शिवम दुबे ने 51 रन बनाए